लो दोस्तों वॉल्कम बेक टो माई चैनल 충्बिली वाला आज मैं आपको बताऊadım vídeos तो कि लेबर के किया किया साइन होते हैं कैसे पेशाने कि हमारी बिली बच्छा देने वाली है तो दोस्तों एतियाद भी बताऊँ और यह भी बताऊंगा क्या-क्या जरूरी चीज़े हैं जो आपको रखनी चाहिए तो सबसे पहली चीज तो दोस्तों यह कि हमें यह नोटिस करना है यह डेट लिखके रखनी है कि हमारी जो कैट है वो फिर्स टाइम मेट कौन सी डेट पर होती सबोश करिए कि आज नौ तार क्यों को आपको एक वोक्स लेना है जैसे बाकशन का पूसले लेना है वह वह लेनार और आपको अपने घर में रखना है कि जिसक करती बोश्ताप नीचे बेंट च्छिए नहीं ठीक है इस टाप का कालनार हूं बडुन के लेने मिकरे शाना को शिक सराणी और आपको कुछ नहीं करना जो जाएं उसकी प्रेगनेंसी को तो वहां पर काटन छोड़ देना घर के किसी ऐसे कोने में जहां लोग आते जाते कम जहां उसे कोई डिस्टर्ब ना करें आपको आपने रख दिया बस नॉर्मल आपको कुछ नहीं करना वह एक-दो बार उसमें साथ दिन से पहले भी और साथ दिन के बाद भी डिलीवरी देती हैं समझना यह है कि जिस दिन आपकी डिलीवरी देगी उस ते वह 2-3 घंटे पहले खाना पीना छोड़ दिगें हो सकता हो पूरे दिनी खाना ना खार जो खाना नहीं खाएगी ना सबसे बढ़े चीज पता करेंगे आपको उस इशारे को समझना है कि उसकी लेबर स्टार्ट होने वाली है तो आपको क्या करना है कि यही साइन होते हैं बिली के आपको ले जाके उसे सिरस आपके पास मौझूदगी कि आतनी बड़ा तो आप क्या करेंगे आप इसके पास बैठे रहेंगे प्यार से सहलाते रहेंगे तो दीरे दीरे सक लेबर पर इन होगा और जो प्रक्रिया होती है प्रोसेस होता है वो स्टार्ट हो जाएगा ठीक है रहा दोस्तों प्रोसेस अकर आपको नहीं पता हो तो मैं बता देता हूं कि नॉर्मली छोटा सा बैलून टाइप आएगा पहले वाटर का वह फूर जाएगा उसके बाद धीरे-धीरे बच है ठीक है तो ऐसा भी नॉर्मल है तो आपको क्या करते हैं आपके पास था होते हो जांती जहीं होते होना उनक टिश्व पर ठीक है बहुत ज्यादा जो हल्का वालों में घरह चारों पर दोसरी चीज आपको काफी चाहिए चाहिए ठीक है तीन चीज यह हो गए चोथा जैसा में करता हूं वेसा आप कर सकते हैं कि मैं थोड़ा सा क्या करता हूं कि जब भी बच्चे होते हैं तो उसके मुंह में एक बूंद शहर जरूर डालता हूं ठीक है कैसे करना है वह बता देता हूं आपको अब जैसे लेबर स्टार्ट होती है तो वह जो कपड़ा आपने विछाया है वह गंदा होना शुरू हो जाए तो आपको काफी सार यह इसे घंदा हो जाएं फूरण ऑको उसे निकालके उसका ल्यूश कर देना ठीक है दूसरे लगा देना फिर दुबारा घंदा होजयता है इस काम में जैसे बच्चा होता है बच्चा होते ही आपको करना है टीशू पर से सुपूरी तरीके से ड्राइग कर लेना है ठीक ह दूसरी चीज नाप को भी थोड़ा सा दबाईएगा तो उसमें से बच्चे के नाप में से पाली निगल लियागा ठीक है तो टीशू पर आगया इस काम में फिर उसके बात अगर आप चाहें वह आपकी मर्जी ले उपार है कि आप श्रींज लेके एक एमिल के सिरिंग लेग तो आपको घ्र करके बच्चे साइड में रखने एक और दो हो जितने कि करने जयुक्त जीयगे पूरी तरीकर से फिरो जाएगी फिर उसके लागाए डाल देंगे मा के पास तो यह हो गया आपका टीशू पर हो गया सीजर का का इसा है कि आपको यह करना है कि कभी इसा होता है कि है कि माप ने अपको साफ करने में बेजे हो जाती है और जो नाल होती है ज़ेलHa है आप अपनी लेग्विज में जेख के साथ बच्चा आ जाता है तो आपको जयर काटनी होती है नाल से मतलाक्प उसकी जो नाल है वोसे अलग करनी होती तो कैसे करेंगे कि कम से कम बच्चे से एक उंगा पर कि एगा जितने बड़ी हमारी एक उंगली है न कि एक उंगली का फर्क लेकर आपको नाल कट कर देनी नहीं भी तो हमें जवरी चीज है हमें ध्यान और इत्याद किसी कि करनी हैं हमें कभी भी अपनी के नीचे बच्चों के नीचे गंदा कपड़ा नहीं रखना है समझ रहें रहें लिए भात को आपको इतना नहीं रखना हमें Quotone कपडा कर आँगे तो साफ रखेंगे किनरों जो में यूस करता हूं में शायद आप को बताव आप कर पाएं तो केक मेटर नीटी शीट नीटी शीट तीनसों चार सूर रुपी की दस आती हो उस दस की आपको दो टुकड़े कर लें एक शीट इतनी बड़ी होती है उसे आदा कर लेना बीच में से तो आपकी एक दिम में दो चेंज होनी है अगर आप ऐसा करते हैं उनके सब्सक्राइब करेंगी तो वह उसकी वहीं पर ड्राइब होती चली जाएगी अपने अंदर एब्जॉब कर लेंगी वो शीट आपको टेंशन खब हो जाएगी इंफेक्शन की फंगल की आप कपड़ा लगाते हैं यह कोई भी न्यूस पेपर लगाते हैं तो वह इतना सब्सक्राइब करेंगे 20 दिन चलेंगी वह शीट आपको मैक्सिमम मैक्सिमम कितना क्या महीना डेड़ महीना महीने बर में बच्चे भार ने करना शुरू हो जाएगे बस तो महीने बर तक आपको यह सब चीज़ें कर दिने हैं तो आयतियात किसी की करनी है सब सब पहली ची चीज़र वह शीए प्लू सब्सक्राइब नूसससला हूँ सब्सक्राइब प्राइब करना जैकर दिने लगाता है नहीं है जो जहां उसे कोई तकलीफ नहों और इंपोर्टेंट बात यह दोस्तों कि मैं अपनी नीचे इस्टाग्राम आइडी का लिंक दे दूंगा आपको कोई भी सवाल करना हो कोई भी प्रॉब्लम हो जितना मुझत हो सकता है मैं जबाब देता हूं आप मेरे इस्टाग्राम आइडी को फोलो कर लिजी और उस पर मैसेज कर देगा तुम में जल्दी रिप्लाइदे दूंगा यूट्यूब के कमेंड पढ़ना मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है अगर आप चाहिए तो उस पर मैसेज कर देंगे तो ज्यादा बहतर रहेगा मैं आपको जबाब दे सक कर दे रही है और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करिए जिससे मुझे थोड़ी से हिम्मत मिले कर दो कर दो कर दो